Hey guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ट्राउज़र का एक सुंदर सा डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने कपड़े की एक पट्टी काटी है 1.5 इंच चौड़ी और इसके पीछे मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका लिया है। अब इस तरह से हम इस पट्टी को फोल्ड करेंगे और तकरीबन आधा इंच चौड़ी हम पट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करके इसकी किनारी पर हम सिलाई लगाएंगे इस तरह, और अब हम इसकी दूसरी किनारी पर भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाइयाँ हमें बिल्कुल सीधी सीधी लगानी है। अब इस पट्टी में से हम तीन तीन इंच के पीसेस काट लेंगे इस तरह से। और अब हमें कोई भी रफ़ पेपर लेना है जिसकी चौड़ाई तीन इंच और लंबाई आपको उतनी ही लेनी है जितनी आपके ट्राउज़र के पौंचे की चौड़ाई हो। इस तरह से इन पट्टियों को हमें न्यूज़पेपर के ऊपर सिल देना है। ये देखिए, बिल्कुल बराबर दूरी पे हमें इन पट्टियों को रखना है और सिल देना है। इसी तरह से हम इनके दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे। अब सिलाई लगाने के बाद हम एक्स्ट्रा पट्टियों को काट देंगे और इसे बिल्कुल सीधा कर देंगे। अब हमें एक और कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई मैंने ली है सिक्स इंचेस और इसको हमें इस तरह डायगनली फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें बारीक बारीक Pintucks लगाने हैं। ये देखिए, मैं यहाँ पर बिना निशान लगाए ही Pintucks बना रही हूँ। अगर आप बिगिनर हैं तो आप पहले चौक और स्केल की हेल्प से बराबर दूरी पर इस तरह लाइंस लगा लीजिए और उसके बाद ही Pintucks बनाइएगा। ये देखिए, बिल्कुल किनारी पर हमें इसको सिलना है और इससे बारीक बारीक Pintucks हमारे बन जाएंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर एक तरफ मैंने Pintucks बना लिए हैं इस तरह। अब Pintucks से हमें बॉक्स जैसी शेप बनानी है तो इसके लिए अब हम दूसरी तरफ भी Pintucks बनाएंगे। अब हम इस डायरेक्शन से कपड़े को डायगनली फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हम बिल्कुल बारीक सिलाई लगा लेंगे। साथ के साथ हम इसे इस तरह सेट करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। बिल्कुल बराबर दूरी पर हमें कपड़े को फोल्ड करना है ताकि सभी बॉक्सेस का साइज़ एक जैसा बने। ये देखिए, तो इस पट्टी के ऊपर मैंने Pintucks कर दिए हैं और इसे अच्छे से प्रेस कर दिया है। अब हम इसके ऊपर Lace लगाएंगे। Lace लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो बिना Lace के भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस Lace को मैंने इस तरीके से किनारी पर रखा है और इसके ऊपर मैंने सिलाई लगा दी है। अब मैंने चार इंच चौड़ा एक प्लेन फैब्रिक लिया है और इस पट्टी के ऊपर इस तरह से मैंने इसे रख दिया है। अब जो सिलाई हमने Lace अटैच करते हुए लगाई थी बिल्कुल उसके ऊपर ही हमें सिलना है। अब इस तरह से हम इसे सीधा करेंगे और कपड़े के ऊपर एक टॉप स्टिच लगा देंगे।
इस तरह से। अब हम इसे इस तरह फोल्ड करेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे इस तरह से। अब ऊपर से हम एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे और इस पट्टी की चौड़ाई चार इंच बनकर तैयार हो गई है। अब जो हमने पट्टी न्यूज़पेपर के ऊपर बनाकर तैयार की थी उसे हम इस तरीके से उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे। अब हम इसे सीधा करेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे इस तरह। अब हम इस बॉर्डर को ट्राउज़र के ऊपर इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे और इसकी किनारी पर हम फिर से सिलाई लगाएंगे। ये Design आप अपने ट्राउज़र के साथ साथ अपने कमीज़ के दामन और स्लीव्स पर भी बना सकते हैं। अब इसे हम सीधा करेंगे और यहाँ पर भी एक टॉप स्टिच लगा देंगे बिल्कुल सफाई से। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद पीछे से इसका न्यूज़पेपर हम निकाल देंगे, जो कि बहुत आसानी से निकल जाएगा। और ये देखिए, इसके साथ ही हमारा ट्राउज़र का ये Design बनकर तैयार हो चुका है। तो गाइज़, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.